हम लोग अक्सर यहां बैठकर आपको कहते हैं कि मोदी सरकार ध्यान बटाती है रोज नए शिगूफे छोड़ना, रोज नए इवेंट्स करना, रोज हेड्लाइन मैनेजमेंट करना तो सवाल उठता है और बड़ा जायस और वाजिब सवाल है वो क्यों करती है किस मुद्दे से ध्यान बटाने के लिए किया जाता है, बताया कुछ जाता है, वो तो दिख रहा है टीवी पर और सोशल मीडिया पर कि क्या दिखाना चाह रहे हैं, क्या छिपाना चाह रहे हैं, वो बहुत एहम सवाल हो जाता है अभी पिछले हफते, ये पूरा हफता जो गया जो कल खतम हुआ, जी ट्वेंटी का पुरा एक शोरगृल मचाय जा रहा था जी 20 का इधर शोरगूल था सब कुछ धका जा रहा था सब कुछ छिपाया जा रहा था तो हमने पता लगाया कि सब क्या क्या छिपाया जा रहा है तो G20 की आड में LG 420 चिपाया जा रहा था, जमू कश्मीर में चुनाव नहीं हो रहे हैं, सीधे सीधे केंद्र सरकार का नुमाइंदा वहां LG है, नाम उनका मनोज सिनाजी है, अक्सर खबरों में बने रहते हैं, और कोई अच्छी खबरें नहीं होती, कभी किसी फ्रॉड से 25 लाग का लोन ले लेते हैं, किताबों पर, और अब जो मामला सामने आया है, वो और ज़्यादा गंभीर है, 13,000 करोड रुपे का गबन, का भ्रष्टाचार, जल शक्ती अजल जीवन, जो भी आप उसको नाम देना चाहें, और तो और, एक अधिकारी जो की दलित परिवार से आता है, गुजरात काडर का है, डेपुटेशन पर जमू कश्मीर में है, नाम अशोक परमार है, आईएस है, विसल ब्लोर है, वो लगातार चिठियां लिखता है, लगातार फ्लैग करता है, लगातार ध्यान आकरशित करता है, प्रशासन का कि साब ये गलत हो रहा है, बिना टेंडर के हो रहा है, बिना प्रक्रिया का अनुकरण कि ये हो रहा है, साल में 4-5-5 बार उसका स्थानांतरन हो जाता है उसका ट्रासफर हो जाता है चार-4 बार ना केवल उसका स्थानांतरन होता है उसको भरी मीटिंग में स्वयम LG द्वारा अपमानित किया जाता है विसल ब्लोर के साथ तो ये हालत और जिन अधिकारियों का वो नाम लेता है उन अधिकारियों को प्रमोशन मिल रही है तो अब आपको समझ में आता है कि ये हेडलाइन मैनेजमेंट क्यों किया जा रहा है क्यों ये इवेंट मैनेजमेंट होता है क्यों आपके मालिकों पर इत इतना हस्तक शेप अगर मीडिया में हो रहा है तो अब समझ लीजे कि क्यों हो रहा है वो नहीं चाहते कि आप इस तरह के जो कांड हो रहे हैं वो जनता के सामने आए वो मीडिया ऐसे स्कैम्स को ऐसे घपलों को ऐसे ब्रश्टाचार को सब के सामने लाए घोटाले की एक क्रोनोलजी है जो मेरे सयोगी संजीव थोड़े देर बाद आपको सर्कुलेट करेंगे बहुत सारे एनेक्शर्स हैं उसमें फाइल नोटिंग्स हैं सब कुछ है इसमें तक्नीकी मंजूरी और प्रशासनिक अनुमूदन के बगैर कैसे निविदा टेंडर निकाला जाता है ये सारे मिंट्स हैं सब कुछ इसमें है और कैसे इंजिनियर्स की और अधिकारियों की जो की शामिल है इस इसकांड में उनको प्रमोशन दिया जाता है उसको सही जगे पर उनको बैठाया जाता है और जो जानकारी सारुजनिक करना चाहता है उसको प्रताडित किया जा रहा है अनियम इतता हैं बाहर न आएं उसके लिए योजनाओं को बांट दिया जाता है कलब करने की जगे अलग-अलग कर दिया जाता है और composite tender की एक प्रता थी उसको कैसे त्याग दिया जाता है वो सार एक बहुत व्यापक सी एक शिकायत उन्होंने 17 अगस्त को अभी इसी महीने पिछले महीने की थी जिसमें उन्होंने ये बताया और मैं उससे कोट करता हूं कि LG मनोच सिनहा ने 6 जून 2022 को उन्हें बिना किसी गलती के परिशान करने और अपमानित करने के उद्देश्य से ब कि उनको सचीवों की समिती की बैठक्ष से कख से बाहर निकाल दिया जाता है और भारत सरकार की जो स्थानांतरण नीती है जो ट्रांसफर पॉलिसी है उसको उलंगन करते वे लगातार इनका स्थानांतरण किया जाता है जब अशोक परमार ने इन भ्रष्ट आचरणों को उजागर किया तो उनके साथ ये सब हुआ इन्होंने राष्ट्रिय अनुसूचित जाति-जाति-जाति-आयोक को भी पत्र लिखा और उत्पीडन की, धंकी की, बत्तमीजी की, ये सारे शब्द उन्होंने इस्तेमाल किये उस पत्र में, स्थाना अंत्रन के बारे में सवाल भी उठाए, किसाब एक जातिकत भेदबाव और पुर्वाग्र से ग्रसित होकर ये स्थाना अंत्रन किया जा रहा है, उनको प्रतार परमार जी ने लगाया है, उनका पूरा जिक्र इसमें किया है, दो अधिकारी हैं, खास तौर पे आईएस अधिकारी हैं, उनके बारे में भी इस पर पूरा आपको इस प्रेस नोट में जानकारी मिलेगी, हमारे कुछ सवाल हैं, हम बार-बार आरोप लगाते हैं कि ये बा 13,000 करोड रुपे के बड़े घोटाले का परदा फाश करने का एक तरह से सजा दे रही है, तो क्या ये जवाब देंगे कि इसका किंग पिन कौन है, बड़ी मचली कौन है, ये तो हो नहीं सकता कि साब कोई एक आईएस अधिकारी किसी को प्रतारित कर रहा है अपने जूनि इसको छिपाया जा रहा है, किसको बचाया जा रहा है, ये 13,000 करोड जा कहा रहा है, ये हमारा पहला सवाल है, गरह मंतराले में शिकायतों के बावजूद, CBI जाच की मांग के बावजूद, जमु कश्मीर प्रशासन या मोधी सरकार या गरह मंतरी, जिनके सीधे नीचे य त्रियान वयन में जो गोर अनियमित ताएं हुई यह उसका जांच का आदेश क्यों नहीं दिया फिर से वही पहला सवाल आ जाता है किसको बचा रहे हो किसको छिपा रहे हो क्यों नहीं जांच का कि मांग को स्विकार कर रहे हो और और एक डलित आये सधिकारी का उत्पीडन वो राश्ट्रिय अनुसूचित जाती आयोग को लिखता है आज तक इस आयोग ने क्या मनोज सिनह को तलब किया हमें मालू में नहीं किया तो हम जानना चाहते हैं क्यों नहीं किया यह आयोग भी क्या राजनितिक है सिर्फ अपने राजनितिक प्रतिदंदियों के लिए बनाया है आपके अपने LG के खिलाफ इतनी गंभीर शिकायत आपके मातहत एक दलित अधिकारी करता है और आप उस पर चुप बैठे रहते हो ये क्या दिखाता है मुदी सरकार ने इस अधिकारी अशोक परमार के खिलाफ जूटे आरोब भी लगाए यह दावा करते हुए कि कॉंट्राक्ट समिती का वो प्रमुख बनना चाते थे जबकि इसका कोई लिखित कहीं भी आपको रेकॉर्ड नहीं मिलेगा हवा में आरोप लगा दिए उसको डिस्क्रेडिट करने के लिए उसकी जो बात है उसको एक तरह से मटियामेट करने के लिए तो यह उल्टा चोर कोटवाल को डाटे का सिंड्रम क्यों है आपके अपने राज्य का अधिकारी है संघर्ष करके यहां तक पहुंचा है एकदम जो हिंदी पिक्चरों में भी देखते न उससे भी ज़्यादा कड़ा संघर्ष इस व्यक्ति ने इसके परिवार ने किया य हमारे यह तीन सवाल है इसका जवाब पूरी उम्मीद है हमें कि नहीं मिलेगा है लेकिन परदाफाश मोधी सरकार की असलियत से हो जाता है जब इस तरह के आरोप लगते हैं और जब चुपी होती है वहां से कोई जवाब नहीं आता सब आयोग चुप LG चुप सरकार चुप ग्रह मंत्री चुप अब बोलने का वक्त जो है अब जनता का आ रहा है कि युवांट इंगलिश में बोलना है या जमु कश्मीर में जल्जीवन मिशन जो परियोजना है केंज सरकार की परियोजना है उसमर उसमें यह घोटाला हुआ और जिस विसल ब्लोर ने इस घोटाले को कपड़दा फाश किया उसको सजा दी जा रही है उसको बार-बार उ जिन अधिकारियों को उनको प्रोटेक्शन दिया जा रहा है उनको पूरा बचाया जा जी कश्मीर ही में पोस्टेड है और उसमें जो दो लोगों पर जो राजनितिक लोगों पर शक की सुई जाती है एक का नाम में लिया एक का मैं भूल गया मैं अभी ले लेता हूं मनोच सिना का नाम लिया और जो जल जीवन मिशन के केंद्रिय मंत्री हैं शेखावत साहब उनका भी उन पर भी एक शक की सुई जाती है कि उन्होंने क्यों एक विसल ब्लोवर को सजा दे अने दी या दी और नामजद अधिकारियों को बचाया गया जिन पर यह आरोब था कि वह भश्चाचार में लिप्त हैं आपके सवाल कि बिना टेंडर के प्रक्रिया का पालन किये सारी जो प्रक्रियाएं हैं उनका एक तरह से उलंगन करके ठेके दिये गए तेरा हजार करोड के ठेके दिये गए यह सारा हर जिले में घटिया काम का जो निश्पादन है वो भी मैंने एनेक्शर सनलगन जो है वो भी आपको दिखेगा विशेशक्य सलहकार समीती को नियुक्त करने का अनुशंसा थी वो नहीं करने दिया गया तो जो जो एक प्रक्र प्रक्रिया होती है वो तमाम प्रक्रियाओं का उलंगन करके ठेके दिये गए और जो काम किया गया उस काम का निश्पादन की जो क्वालिटी थी वो भी ठीक नहीं थी तो वह आरोप स्वय में का अधिकारी ने लगाया नहीं अभी इसी पर बात करिया आप बड़ी जल्दी में इसके अलावा जा रहे हैं इससे पहले सत्यपाल मलिक जी भी इस राज्य में क्या हो रहा है वो बता चुके थे उस पर भी अभी कोई कारवाई हुई नहीं है उन्होंने बताया था कि कैसे संग के एक वरिष्ट नेता सुबह साथ बजे आकर इनके दर्वाजे पे दस्तक देकर दो फाइलें लेकर आते हैं वो सब सत्यपाल मलिक जी बहुत कुछ बता चुके हैं अब उसी राज्य से ये एक और चौकाने वाला घोटाला सामने आया है उस वक्त सत्यपाल मलिक जी के साथ जो हुआ वो हमने देखा तो हो सकता है मनोच सिनह जी इसलिए चुप रहते हों ये भी हो सकता है ये सवाल आपको पूछना चाहिए था आपने नहीं पूछा तो मैंने फिर भी जवाब दे दिया और आने वाले पांच मिनिट में आप ज किसी कारण से नहीं पूछ पा रहे हो उनका जवाब में यूँ ही देना शुरू कर दूंगा अशुक पर्मार जी अब ट्रेनिंग में है प्रमुक्ष सचिव होते थे इस विभाग के उनको डिमोट करके ट्रेनिंग में डाल दिया कि बोलिये ना इस पर हाँ हाँ पूछिए ना आपके मन में हैं होंगे सवाल घबराईये मत डरो मत कोई कारण होता है कि वहाँ चुनाव नहीं करवाय जा रहे कोई कारण है कि वहाँ मीडिया को एक्सेस नहीं दिया जाता कोई कारण है कि वहाँ खुले हाम कोई आदमी जाता है जैड प्लस सिक्यूरिटी ले ले लेता है गोटाले करता है सुना उसको बेल भी मिल गई तो क्या हो रहा है वहाँ मनमोहन सिंग जी की सरकार के वक्त वो परेटन का केंदर बन गया था जमू कश्मीर आज घोटालों का केंदर बन गया है तो यह अंतर सपष्ट सबको दिखना चाहिए जी आप क्या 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 हम अब तो जांच की मांगी नहीं करते हम छोड़ दी हम तो चाहते हैं कि आपके माध्यम से बस यह बाहर निकले बात अब जांच साथ महीने में तो क्या तो यह जांच करा लेंगे लेकिन न्याय अनुसूचित जाती आयोग से हमें उमीद अभी भी है कि एक दलित अधिका साथ आप न्याय करेंगे बाकी EDCBI तो हम जानते हैं आप भी जानते हो जन्नत की हकीकत क्या है लेकिन फिर भी अब साथ महीने सिर्फ खुलासे होने चाहिए अब जनता खुद करेगी जो करना है मुझे नहीं लगता कि अवे हमें कोई मांग करनी चाहिए जांच की कि अभी पहला पहला चरण है आपके माधियम से इसको बाहर लाए है क्योंकि यह बात दवाई जाती है नहीं आने दी जाती कभी G20 कभी कोई और 20 कभी 24 सब चलता रहता है तो 24 से पहले यह सब बाते अब सिफ आपके माधियम से हम जनता के दरवार में ले जा रहे हैं प्रदान मंत्री नरेंद मुधी G20 के समापन के बाद जिस तरीके से श्रे ले रहे हैं कह रहे हैं कि हिंदुस्तान दुनिया के भीतर शक्तिशाली देश के रूप में अबर्क आज आज जी ट्वेंटी पे कभी और चर्चा हो जाएगी अभी हो गया आप तो ब्राजील के पास चला गया फोकस अन दिस लेट्स फोकस अन दिस आई डोंट वांट फोकस तो गेट शिफ्टे प्लीज अब यह तो मेर्क नहीं वालो हम तो उनके टैच में नहीं है यह तो जो सारवजनिक पटल पे जो जो जानकारी है वह हमने आपके सामने रखी है हां कुछ एनेक्शन्स हैं जो सारवजनिक शायद नहीं रहे हों वह आपको बहुत चौकाने वाले एनेक्षर्स हैं, काफी मोटी प्रेस रिलीज है आज, आपने भेज़ दी, सब ने देखा होगा कितने एनेक्षर्स हैं, ये सारे जो खुलासे हैं, ये सरकारी कागजों से ही हैं, जो निकल कर आए हैं, कौन-कौन इंजिनियर जिसको हटाया गया, किसक में जोटी ब्रहमक, मनगर्णत और तथ्यात्मक रूप शेग पथे खाएं, को लुआ किसी आदिकारी की इतनी हिम्मत कैसे हो सकती है कि वो ग्रह मंतरी को, प्रधान मंतरी को केंद्र सरकार को ब्रहमक जानकारी दिता हैं, कहीं न कहीं कोई प्रोटेक्शन होगी तब ही हो ये कह रहे हैं, जान्च होनी चाहिए, जान्च होनी चाहिए क्यों किया हुन अधिकारियों की ? खुला खेल चल रहा है अभी तो एकदपरद खुली है आने वाले दिनों में क्या क्या वहां, मैं लोज ने आपको कुछ वक्त पहले स्मार्ट मीटर स्क्याम बताया था उस वक्तों खेर सरकार के वक्त हुआ था लेकिन अब उस स्क्याम का क्या हो रहा है नहीं मालूम सत्यपाल मलिक जी ने जो सवाल उठाए हैं उनका जवाब अभी तक आपको नहीं मिला न मिलेगा कोई उम्मीद भी नहीं होनी चाहिए ऐसे अनेक सवाल हैं ब्रहष्चाचार को लेकर भी सुरक्षा को लेकर भी डियस्पी दविंदर सिंग के बारे में तो हम कई बार आपसे आपके मारफ़त सवाल पूछ चुके हैं कोई जवाब नहीं आना आता ही नहीं है इंक्वाइरी तक नहीं होंने दियूलिखित में लिखा गया कि साब राष्ठी सुरक्षा के मद्धना नानाजर इन पर इंक्वाइरी भी नहीं कोई कारवाई नहीं होगा तो ऐसे कई सवाल वहांसे दबाए जा रहे हैं कि चपाए जारे हैं कि अब रहुल जी ने जो नाम लिए एजनसी के बिलकुल हम लगातार बताते आए यहां आपको उसमें आव आप एक अनुसूचित जाती आयोग भी डाल दीजिए कि अशोग परमार एक दलित आईये सधिकारी की शिकायत पर आज तक अनुसूचित जाती आयोग ने एलजी मनोज सिनहा को तलब नहीं किया या बाकी अन्य अधिकारियों को जो की अशोग परमार को प्रतारित कर रहे हैं उनको तलब नहीं किया आप मुझे फिर से धक्का मार के जी 20 पे ले जा रहे हैं मैं फिर से आपको खेंच के लाओंगा जमू कश्मीर पे तो यह रस्ताकसी चलने दो अच्छा लगता है लेकिन इस रस्ताकसी में जमू कश्मीर का यह बड़ा महतुपूर्ण मुद्दा विकरांत जी प्रशाचार का मुद्दा भी है एक दलित अधिकारी की प्रतारना का मुद्दा भी है और यह सब केंद्र सरकार द्वारा अपॉइंटिड ल्जी की नाक के नीचे हो रहा है उनके द्वारा हो रहा है यह मैं उजह लगता है इसको डैल्यूट में नहीं होने देना चाहता है मैं आपको लगतार लगतार हमारे वरिष्ट सहयोगी जैराम रमेजदी लाइव ट्वीट कर रहे थे रिस्पॉंस पता नहीं आपने क्यों नहीं देखा उस लाइव ट्वीट के रिस्पॉंस को तो मैं आपको इस प्रैसवारता के पश्चात जैराम रमेजदी द्वारा जितने ट्वीट्स जी-20 पर किये गए मैं आपको प्रेशित कर दूँगा आप पढ़ लिजेगा उसका अध्यायन करने के लिए मैं आपको 48 घंटे भी दूँगा फिर भी अगर आपको कोई कमी लगे तो फिर एक प्रैसवारता और कर लेंगे मैं आपको मैं आपको मैं आपको फिर से दोराता हूँ जैराम रमेज जी ने लाइव ट्वीट किया जी-20 पर और उसका आपको अध्यायन करना चाहिए कि कश्मीर कश्मीर 13000 करोड डलित आईस अधिकारी की प्रताड़ना उससे ज्यादा महतुपूर्ण क्या हो सकता है मुझे बताईए ज्यादा महतुपूर्ण इंडिया गटबंदन है सर आप नहीं खोदी का इंडिया गटबंदन है तो इसलिए पूछ रहा हूँ मैं अधी द्यान आकरशित करूंगा यह गंभीर मुद्दा है इस पर से ध्यान ना हमारा बटने दीजिए ना आपका बटने दीजिए अधीर कार यही चाहती है कि ध्यान बटे सरकार यही चाहती है कि हैड्लाइन मैनेजमेंट हो सब मैं और आप कम से कम उस शड़यंतर का हिस्सा यह सब बातों पर चर्चा होगी आपसे लेकिन इस मुद्दे पर ध्यान रखना बहुत आविशक है क्योंकि सरकार हमेशा बच के भागती है इनी सवालों के पीछे चिपकर मैं यह नहीं कहरा आप सरकार की तरफ से सवाल पूछ रहे हैं आपका हक है सवाल पूछना भी चा नहीं कि सवाल पूछना गाजना स devil प्यान आप Judaism